दिवाली पर कई तरह के चूड़े बनते हैं। उसी में एक होता है भाजक्या पोहेंचा चिवड़ा, यानी कि भाज के पोहे का चिवड़ा। चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर भाज के पोहे लिए हैं। ये बहुत ही इजीली मार्केट में अवेलेबल होता है। आप किसी भी किराना स्टोर में जाके देख लीजिए, ये आपको मिल जाएगा। ये बहुत ही क्रंची और क्रिस्पी होता है। इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में तेल लिया है और उसमें मैंने कुछ कोकोनट के स्लाइस, ड्राई कोकोनट के स्लाइस को तल लिया है। ये बहुत ही जल्दी तल कर तैयार हो जाती है। बिल्कुल गोल्डन और ब्राउन होने लगे तो आप इसे बाहर निकाल लीजिए। अब हम इसमें कुछ लहसुन की कलियाँ ऐड करेंगे जो कि मैंने विद स्किन ली हुई है। आप चाहे तो विदाउट स्किन भी ले सकते हैं। विद स्किन लेने से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इसे भी बस लाइट ब्राउन होने पर आप बाहर निकाल लीजिए। अभी सेम तेल में हम कुछ मूंगफली को तल लेंगे। मूंगफली को भी लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक आपने तलना है, बीच-बीच में हिलाते रहना है, फ्लेम को बिल्कुल स्लो रखना है। इसे निकालकर एक एब्जॉर्बेंट पेपर पे ड्रेन करने के लिए रख दीजिए। कुछ चना दाल, रोस्टेड चना दाल को मैंने यहाँ पर लिया है, उसे भी मैंने फ्राई कर लिया है। इसे भी आप निकाल लीजिए और एब्जॉर्बेंट पेपर पे ड्रेन कर लीजिए। अब मैंने यहाँ पे कुछ कड़ी के पत्ते लिए हुए हैं। कड़ी पत्ते भी आप इसी तरह से फ्राई कर लीजिए, बाहर निकाल लीजिए। कुछ ग्रीन चिलीज़ को मैंने स्लिट किया हुआ है, वो भी आप लेकर फ्राई कर लीजिए। बहुत ज़्यादा कड़क नहीं करना है, बस लाइट करना है। अब एक पैन में वन टेबलस्पून ऑयल लीजिए, उसमें हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, हाफ़ टी स्पून सौंफ और हाफ़ टी स्पून अजवाइन डालिए। बस फ्लेम को लो रखिए और इसमें हाँ one teaspoon chilli powder, one teaspoon धनिया पाउडर, हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कीजिए और फ्लेम को यहाँ पे आपने बंद कर देना है और आपके जो भाज के पोहे हैं वो इसमें ऐड करना है। भाज के पोहे ऑलरेडी रोस्टेड होते हैं और बहुत ही क्रिस्पी होते हैं, इसलिए ज़्यादा इसे गर्म करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसी पैन में ये गर्म हो जाते हैं और रोस्ट भी हो जाते हैं। ये बहुत ही कम तेल में बन के तैयार होते हैं। अब इसी में हम थोड़ा सा नमक, पाउडर्ड शुगर और आमचूर पाउडर मिलाएंगे और सारे फ्राइड आइटम्स भी मैंने इसमें ऐड कर लिए थे। अब अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लीजिए। पैन गर्म होने के कारण ये रोस्ट हो जाते हैं और बहुत ही जल्दी क्रिस्पी हो जाते हैं। जैसे ही ये ठंडा हो जाए आप इसे एक एयर टाइट कंटेनर में भर के रख दीजिए। दिवाली पर अपने मेहमानों को इसे खिलाइए। बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी और लेस ऑयल में बनकर ये तैयार हुआ है। वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हैप्पी दिवाली। दिवाली का त्यौहार हो और पतले पोहे का चिवड़ा खाने न मिले तो ऐसा लगता है त्यौहार अधूरा है। चलिए इसे बनाते हैं।
अगर आप चाहते हैं कि आपका पतला पोहे का चिवड़ा क्रिस्पी, क्रंची और लेस ऑयली बने तो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप ये है कि आप इसे सन ड्राई कीजिए। यहाँ पे करीब मैंने इसे three to four hour sun dry किया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। चूड़े की तैयारी करते हैं। इसके लिए आपको सबसे इंपॉर्टेंट है कि हैवी बॉटम कढ़ाई लेनी है। अगर आप पतली कढ़ाई लेंगे तो चूड़ा नीचे से जल जाएगा। इसमें मैंने टू टेबलस्पून ऑयल डाला है, वन टेबलस्पून रोस्टेड चना दाल और वन टेबलस्पून मैंने पीनट्स डाले हैं। इसमें बहुत ज़्यादा मैंने ऐड नहीं किया, अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप ऐड कर सकते हैं। जैसे ही ये क्रिस्पी गोल्डन होने लगे तो आप इसे तेल में से निकाल के बाजू में रख दीजिए। अब मैं इसमें वन टीस्पून ज़ीरा और वन टीस्पून राई डालूँगी। जैसे ही राई ज़ीरा चटकने लगे तो हम इसमें वन टीस्पून आखा धनिया और वन टीस्पून वाइट तिल डालेंगे। हम इसमें कुछ कड़ी पत्ते ऐड करेंगे और हम इसमें अब हरा मसाला मिलाएंगे। One teaspoon to two teaspoon मैंने इसमें हरा मसाला ऐड किया, यानी कि हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट। अब मैंने इसमें हाफ़ टी स्पून हल्दी डाली है और पोहे को ऐड कर दिया है। यहाँ पे मैंने करीब 200 से 250 ग्राम पोहा लिया है, जो कि हमने सन ड्राई किया था। अब इसमें मैंने टू टेबलस्पून हार्डली मुरमुरा ऐड किया है। मुझे पसंद है पोहे में अगर मुरमुरा ऐड करते हैं तो, अगर आप चाहे तो ऐड कीजिए, वरना ये ऑप्शनल है। अब इसे आपको हल्के हाथों से मिक्स करना है, वरना ये चूरा हो जाएगा। और फ्लेम को बिल्कुल स्लो रखना है। और याद रखिए, कढ़ाई आपकी मोटी और वज़नदार होनी चाहिए, तभी आपका ये चूड़ा अच्छे से क्रंची और क्रिस्पी अंदर से बनेगा। आप बस पेशेंस से इसे हिलाते रहिए, हिलाते रहिए। फाइनली मैंने इसमें नमक और जो फ्राइड हमने नट्स किए थे वो ऐड किया है। फिर से इसे मिक्स किया है और कंटिन्यूअसली मैंने इसे हिलाते रहा है। आप एक फ़्लैट करछी लीजिए, अगर आप राउंड करछी लेते हैं तो पोहे का चूड़ा टूटने लगता है, इसीलिए जो भी आप स्पून यूज़ कर रहे हैं वो फ्लैट होना चाहिए। करीब सात से आठ मिनट बाद, दस मिनट बाद मैंने देखा है कि ये चूड़ा बिल्कुल क्रंची हो गया है और इसमें मैंने वन टीस्पून शुगर ऐड किया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, मुझे अच्छी लगती है चूड़े में बीच में शुगर आती है तो। और बस फ्लेम को ऑफ़ कर दीजिए, तैयार है आपका क्रिस्पी क्रंची पातळ पोह्यांचा चिवड़ा। यकीन कीजिए ये रेसिपी बहुत ही ज़बरदस्त और टेस्टी है। एक बार बना के देखिए, आपके घर वाले तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नई और यूज़फुल रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हैप्पी दिवाली। चलिए बनाते हैं Diwali special कॉर्नफ्लेक्स चिवड़ा। अगर आपके पास वक्त कम है तो ये बेस्ट ऑप्शन है। ये हार्डली टेन मिनट्स में बन के तैयार हो जाता है। देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं।
इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक पैन में तेल लिया है, एक मैंने डीप पैन लिया है और अच्छे तरह से तेल को गर्म कर लिया है। अब हम इसमें कॉर्नफ्लेक्स को फ्राई करेंगे। जब तेल अच्छी तरह गर्म हो जाए तभी आप इसमें कॉर्नफ्लेक्स डालिए और थोड़ा-थोड़ा डालिए, बहुत ज़्यादा पूरा मत भरिए, वो बहुत जल्दी ही ऊपर आ जाते हैं अगर आपका तेल गर्म रहता है तो। इसे हम बैचेस में तलेंगे। मैंने यहाँ पे two cups of cornflakes use किए हैं और इसे थोड़ा-थोड़ा करके तल लीजिए और एक एब्जॉर्बेंट पेपर पे ड्रेन करने के लिए रख दीजिए। ये मेरा सेकंड बैच है। ऐसे करीब तीन से चार बैच में मैंने इसे तल लिया है। देखिए, इसे टिश्यू पेपर पे ड्रेन करने के लिए रख दीजिए ताकि एक्सेस ऑयल निकल जाए। अब सेम ऑयल में हम लोग स्लो कर देंगे फ्लेम को और इसमें मैंने कुछ ड्राई कोकोनट्स को फ्राई किया है। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालिए, लेकिन ये डालने पे अच्छे लगते हैं। कोकोनट को बिल्कुल पतला पतला आपने स्लाइस कर लेना है, इसे भी साइड में रख देना है। अब कुछ मूंगफली मैंने ली है, पीनट्स लिए हैं और इसे भी मैंने तल लिया है। ज़्यादा काला मत कीजिए, स्लो फ्लेम पे गोल्डन क्रिस्पी होने तक ही आपको इसे तलना है। इसे भी आप निकाल लीजिए और एक एब्जॉर्बेंट पेपर पे रख दीजिए। अब यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं जैसे कि काजू और बादाम, इसे भी तलना है। बहुत जल्दी जल्दी ये तल के तैयार हो जाती है, इसीलिए आप इसे काला मत होने दीजिए, फटाफट आप निकाल लीजिए। अब मैंने यहाँ पे कुछ रोस्टेड चना दाल डाली है, दलिया हम जिसे कहते हैं। बहुत ही प्यारी सी सुगंध आ रही है ये तलने के बाद। अब हम इसे साइड में रखने के बाद एक पैन में इस चिवड़े को रेडी करेंगे। एक बड़ा सा पैन ले लीजिए, बस उसमें हार्डली वन टेबल स्पून आपने ऑयल डालना है। पैन अच्छी तरह गर्म हो जाए, फिर इसमें आप तेल गर्म होने के बाद वन टीस्पून राई, चुटकी भर हींग और हल्दी डालिए। फ्लेम को मैंने यहाँ पे स्लो रखा हुआ है। अच्छी तरह से थोड़ा सा सुगंध आने पे इसमें थोड़ी सी ग्रीन चिली ऐड कीजिए। आप चाहे तो बारीक बारीक डाल सकते हैं, यहाँ पे मैंने इसे स्लिट किया है। कुछ ताज़ा कड़ी पत्ते के लीव्स डाले हैं मैंने। बस उसे इस तरह से थोड़ा हल्का फ्राई कर लीजिए। अब हमने जो इसमें तल के रखे थे कॉर्नफ्लेक्स और जो भी नट्स और हमने खोपरा तल के रखा था वो हम इसमें ऐड करेंगे। इसे अच्छी तरह से आपने मिला लेना है। दो से तीन बार आपको अच्छी तरह से इसे मिला लेना है। अब इसमें मैंने शुगर का पाउडर ऐड किया है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ा सा नमक ऐड किया है। इसे फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। बिल्कुल हल्के हाथों से इसे मिक्स कर लीजिए वरना ये चूरा हो जाएगा। देखिए कितनी जल्दी बन के तैयार होता है। आप सबसे पहले अपने सारे इंग्रेडिएंट्स रेडी रख लीजिए और फटाफट तल लीजिए और मिक्स कर लीजिए। रेडी है आपका कॉर्नफ्लेक्स चिवड़ा। जब ये ठंडा हो जाए तो इसे एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख दीजिए। वीडियो पसंद आने पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हैप्पी दिवाली। दिवाली पर सभी के घरों में चिवड़ा तो बनता ही है, क्यों ना इस बार हम बूंदी वाला चिवड़ा बनाएं। चलिए देखते हैं इस चटपटे कुरकुरे चिवड़े को कैसे बनाते हैं।
यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम करने रखा हुआ है और इसमें मैंने एक छन्नी डाली हुई है ताकि मैं जो भी फ्राइड आइटम्स है इसमें से डायरेक्टली निकाल सकूँ। मैंने सबसे पहले यहाँ पे मूंगफली को तलने के लिए रख दिया है। मीडियम टू लो फ्लेम पर आपको इसे कुरकुरी गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है और इसे निकाल कर एक एब्जॉर्बेंट पेपर पे रख दीजिए। अब मैंने कुछ रोस्टेड चना दाल यानी कि दलिया फ्राई किया है, इसे भी आपको गोल्डन फ्राई करना है। जब गोल्डन हो जाए तो आप इसे एब्जॉर्बेंट पेपर पे ड्रेन कर लीजिए। नेक्स्ट हम डालेंगे कुछ खोपरे की कतरन और इसे भी आपने बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है, इसे भी फ्राई करके आप बाजू में रख दीजिए। अगर आपको लगता है आपका तेल ठंडा हो गया है तो थोड़ा गर्म कर लीजिए। फाइनली इसमें कुछ कड़ी पत्ते हम डालेंगे, उसे भी तल के बाजू में रख देंगे। अब मैंने यहाँ पे कुछ लहसुन की कलियाँ डाली है। लहसुन की कलियों को मैंने विद स्किन डाला हुआ है। आप चाहे तो छिलका निकाल सकते हैं, बट स्किन के साथ डालने पे इसका टेस्ट बहुत ही बेहतरीन आता है। इसे भी आप एब्जॉर्बेंट पेपर पे ड्रेन कर लीजिए। चलिए अब चिवड़े की तैयारी करते हैं। एक बड़े से कढ़ाई में, पैन में मैंने यहाँ पे वन टीस्पून ऑयल लिया है, क्योंकि ऑलरेडी सारे आइटम्स फ्राइड है, तेल ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है। इसमें मैंने हाफ़ टी स्पून हल्दी, वन टीस्पून धनिया पाउडर और वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर डाला है। फ्लेम को मैंने बिल्कुल स्लो पे रखा है, मसाले जलना नहीं चाहिए। इसे थोड़ा सा मिक्स करके यहाँ पे मैंने बूंदी जो रेडीमेड मैंने एक हलवाई की दुकान से ले आई थी, बस उसमें आपने इसे फ्राई करना है, रोस्ट करना है। बिल्कुल लाइटली आपको लो फ्लेम पर रोस्ट करना है। ये बहुत ही जल्दी कुरकुरी बन जाती है। रेडीमेड बूंदी कुरकुरी होती है, बस इसे थोड़ा सा रोस्ट कर लीजिए। अब सारे जो भी फ्राइड आइटम्स है वो इसमें मिक्स कर लीजिए। थोड़ा सा मसाला ऐड करेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पर हाफ़ टी स्पून चाट मसाला, हाफ़ टी स्पून अदरक का पाउडर और नमक डाला है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। लो फ्लेम पर बस दो मिनट पकाइए, हल्के हल्के हाथों से इसे मिक्स कर दीजिए। तैयार है आपका क्रिस्पी कुरकुरा बूंदी का चिवड़ा। दिवाली पे पतले पोहे के चिवड़े सभी बनाते हैं। इसे भी एज अ साइड डिश रखिए, ये बहुत पसंद किया जाएगा। वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नई और यूज़फुल रेसिपी के साथ। तब तक के लिए हैप्पी दिवाली।